सब पापा साकरणं कुसला सौप संपदा सचेत परियोध पनं हेतं वो दानं सासनं सभी पापां को नहीं करना उसल कर्मों का संचे करना अपरे चित को सुद्ध करना यही उद्धों का धर्म है इसलिए बताया सब पाप साकरणं कुसला सौप संपदा सचेत परियोध पनं एतं वो दानं सासनं खंति परमं तपोति देखा नेपानं परमं वदंति वो दां नहें पाप जितो परो बगाती समनो ती परम वियत यंतो अनूप बादो अनूप गातो पाति मोके च सांबरो मत्यांताचवत अस्मी मत्यसयनासनं अदिचेतेचायोगो एतं भुक्तानं सासनं भवान ने उताया बहुत भिक्मों को या जो उतकी रास्ते पसल रहे हैं उनको कैसे करम करना चाहिए इसलिए इस गाता में हम समर्द करेंगे नतावतादमदरो यावतावतवासती योच अप मीसोत्वानं धंकाये नपसती सवेदमदरो थी योदमनपमजती नाथिमे सरनंगयं बुद्दो मे सरनंग वरं बहुत बोलने से धंबधारन करने वाला नहीं होता जो थोड़ा भी सुनकर अमन में लाता है काया में धारन करता है यानि काया में उदेव्य धंब को देखता है तता जो धंब में असाबधानी नहीं करता वही धम धर यानि धम दारन करने वाला होता है इसलिए भगवान ने ये भी बताया कि जो भी बहुत भिक्व हैं वो हमेशा ये खाना जब खाएं और उस खाने को, मात्रा को हमेशा ध्यान में रखें अगर आपकी भूम एक निश्चित मात्रा में है तो अलाभग चोथाई इससे के पेट को खारी रखें ऐसा ये बताया कि अपने भात की मात्रा को इस गाता में भवान ने बताया सादू सादू सादू